हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Chai aur Code में हमारे अनोखे यूट्यूब चैनल पे। और थैंक यू सो मच इतना सारा प्यार देने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अभी तक नहीं किया है तो फटाफट से कर लो। और सबसे ज़रूरी बात, अभी तक अगर हमारे डिस्कॉर्ड चैनल पे नहीं आए हो तो प्लीज़ आ जाइए। ऑलमोस्ट फिफ्टी थाउजेंड लोग आ गए हैं जो ऑलमोस्ट एक दूसरे की हेल्प करते हैं और हम Code करते हैं साथ में। तो आज के वीडियो में हम क्या करेंगे? आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि leetcode किस तरह से बिहाइंड द सीन काम करता है। आधे से ज़्यादा, आधे से ज़्यादा क्या, नाइन्टी परसेंट जितने भी इंडियन स्टार्टअप्स हैं जो कि code execution प्रोवाइड करते हैं या फिर DSA LeetCode style code execution provide करते हैं, जहाँ पे आप क्वेश्चंस अपने टाइप कर सकते हैं, Code लिख सकते हैं और वो किसी टेस्ट केसेस पे रन होते हैं और बताते हैं सबमिशन सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ। सभी के सभी एक या दो ही प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं। उस प्लेटफॉर्म को कैसे डिप्लॉय करना है, क्या वो प्लेटफॉर्म का एग्जीक्यूशन है, ये सब हम इसमें सीखेंगे। तो हाँ जी, आप सीखोगे किस तरह से leetcode को खुद ही आप बना भी सकते हो और जो बने बनाए ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स हैं उनको यूज़ करके डिप्लॉय करते हैं, जैसा कि ज़्यादातर लोग इंडस्ट्री में करते हैं। और इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है, जब सोल्यूशन ऑलरेडी बना हुआ है तो यूज़ करना भी चाहिए। तो वो सारा का सारा आज आपका डर निकल जाएगा, आपको कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाएगा। तो जो अब DSA का डर है कि नहीं DSA में leetcode कैसे काम करता है या क्या होगा, उन सबका जैसे ही आपको बिहाइंड द सीन पता लग जाता है, चीज़ें काफ़ी आसान हो जाती हैं। तो यही हम करने वाले हैं। वीडियो का कमेंट टारगेट ज़्यादा नहीं, दो सौ कमेंट रख लें। चलिए दो सौ तो आप फटाफट से करवा ही देते हैं। बाय द वे, जिनको नहीं पता है हमारा इंटर प्रिपरेशन कोर्स की, अगर आप तुरंत ही वीडियो देख रहे हैं तो हमारा DSA with JavaScript और DSA with JavaScript कहना तो ठीक नहीं होगा, पूरा complete interview preparation with JavaScript course है। अगर आपका javascript हो चुका है तो आप उसको भी देख सकते हैं, अगर आपका लेने का मन है तो ठीक है, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं है, आप आराम से यूट्यूब पे एंजॉय करिए। ये कोर्स वैसे भी डेडिकेटेड और प्रोफेशनल लर्नर्स के लिए है जो कि सीरियस हैं। खैर उस पर कभी और चर्चा करेंगे, कभी और क्या बीच में ही करेंगे वीडियो के। अभी चलते हैं हमारे स्क्रीन पे और सबसे पहले आपके पास लेके आते हैं एक्सकैलीड्रॉ को। तो एक्सकैलीड्रॉ, ओके, तो एक्सकैलीड्रॉ में हम आते हैं और देखते हैं कि एक्चुअली में leetcode और ये पूरा सिस्टम एक्चुअली में काम कैसे करता है, और फिर हम इसको डिप्लॉय भी करेंगे और देखेंगे भी ये सिस्टम कौन सा सिस्टम है और कैसे काम करता है। अब देखिए सिस्टम है बड़ा ही सिंपल सा, इसमें कोई ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं हैं। एक आपके पास यहाँ पे बॉक्स है, ये आपका है Code बॉक्स जहाँ पे आप लिखते हो Code. तो आइए हम भी लिख देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपने Code लिखा। अब Code आपका हो सकता है जावा के अंदर हो, हो सकता है javascript के अंदर हो, हो सकता है सी प्लस प्लस के अंदर हो, या और भी कोई लैंग्वेज पी एच पी में भी हो सकता है। हाँ, किसी में भी DSA कर सकते हो आप। तो ये तो हो गया आपका बेसिक। अब इसके बाद क्या है, दो सेट ऑफ एग्जीक्यूशन साथ में और जाते हैं जब भी इस तरह का Code होता है। सबसे पहला तो इसके साथ एक आईडी जाता है, आ, हर का आईडी हो सकता है। इस आईडी को आप मानिए लैंग्वेज, तो ये आईडी जो है वो डिनोट करता है कि कौन सी लैंग्वेज के अंदर आपने Code लिखा है। अब लैंग्वेज कोई सी भी हो सकती है, बस इसको आईडी करके हम रख देते हैं। आईडी का सिंपल सा मतलब है कि मुझे बता दो कौन सी लैंग्वेज में आप एग्जीक्यूट कर रहे हो। इसके साथ में दो ब्लॉक्स और हमेशा ऐड होते हैं यहाँ पे, और दोनों ही ज़रूरी हैं। एक होता है आपका स्टैंडर्ड इनपुट, या इसको सिर्फ इनपुट भी बोल सकते हैं, और एक आपका होता है आउटपुट।
ये है आपका आउटपुट। सारे के सारा Leetcode इसी सिचुएशन पे बेस्ड है कि जब भी आपका Code रन कराया जाएगा तो आपका जितनी बार Code रन किया जाएगा उसको एक स्टैंडर्ड इनपुट दिया जाएगा। उस स्टैंडर्ड इनपुट से मैच किया जाएगा कि आपने जो आउटपुट वहाँ पे दिया है क्या वो उस आउटपुट को मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर उसको मैच कर रहा है तो सोल्यूशन एक्सेप्टेड, अगर उसको मैच नहीं कर रहा है तो सोल्यूशन नॉट एक्सेप्टेड। अब कई बार होता है कि आप मल्टीपल इनपुट और मल्टीपल आउटपुट भी देते हो तो उनको अलग-अलग करके भी क्यू में रन किया जा सकता है, या फिर अगर आपको ज़्यादा ही बड़े इनपुट्स हैं तो उनको आप एक साथ ही एक ही टेस्ट केस बना के और उसको भी रन करवा सकते हो। बहुत सारे वेज हैं इसको करने के। तो आई थिंक इतना तो आपको पता लग गया कि ठीक है, एक लैंग्वेज हमें पता होनी चाहिए कि किस लैंग्वेज में हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं। JavaScript है, जावा है, python है, जो भी है। आप अपना Code लिखते हो, बेसिक अपना फंक्शन, कॉन्सोल लॉग, जो भी आप प्रिंट करवाना चाह रहे हो, वो मैच होगा अलग-अलग इनपुट केस से और उसका एक आउटपुट केस होगा। अब इनपुट केस जैसे कि सपोज करिए आपने JavaScript लिखा, कहा कि फंक्शन है, इसका कहा कि ऐड टू हमारा फंक्शन है, ये लीजिए, और इस फंक्शन के अंदर हमने कहा कि मुझे ऐड टू नंबर का बनाना था, तो मैंने कहा ए कॉमा बी, इस तरह से हमने लिखा, ये लीजिए हमने कहा, और इसके अंदर हमने कहा कि इसको देते टाइम रिटर्न हम कर देंगे कि ए प्लस बी। ये हो गया बड़ा ही बेसिक सा हमारा छोटा सा एक Code. इस Code के अंदर जो भी आप ए और बी देते हो वो रन होता है और उसका जो रिटर्न मिलता है आपको ए प्लस बी मिल जाता है। अब हमने कहा इनपुट के अंदर अगर सपोज करिए मैं टू कॉमा फोर यहाँ पे देता हूँ तो क्या होना चाहिए, मुझे एक्सपेक्टेड आउटपुट जो मिलना चाहिए वो सिक्स मिलना चाहिए। तो अगर सिक्स मिलेगा तो एक्सेप्ट होगा, अगर सिक्स नहीं मिलेगा तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो यही हमें पूरा का पूरा काम करना होता है। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आती है, एक तो Code की सिक्योरिटी का इशू आता है, हाँ जी वो भी बड़ा एक कॉम्प्लिकेटेड इशू है, और ऊपर से क्यू का भी इशू आता है कि हो सकता है ज़्यादा यूज़र्स ने बार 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 ट्राई कर रहे हैं, या फिर आपकी प्लेटफॉर्म पे मान लीजिए दस बीस हज़ार लोग हैं तो उसको ट्राई कर रहे हैं, तो उसके ज़्यादा सोल्यूशन आपके पास है नहीं। अ, पहला जो सबसे बेसिक सोल्यूशन है आपके पास वो यही है कि आपकी मशीन ठीक ठाक साइज़ की हो। दूसरा ये है कि आपके पास ऑलरेडी एक फुल प्रूफ ऐसा सिस्टम हो जो इन सब चीज़ों को झेल सकता है। तो हाँ जी, इसके लिए हम एक ऐसे सिस्टम के बारे में जानते हैं। वैसे तो दो तीन हैं, बट सबसे फेमस आपको दिखेगा जज ज़ीरो। ये एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, गिटहब भी खोल लेते हैं इसका, और यही है जो मोस्ट ऑफ द प्लेटफॉर्म के पीछे रन करता है। और ये लिखते भी हैं इस बात को, the most advance open source online code execution system in the world. बहुत बड़ी लाइन है लेकिन ठीक भी है। ये डिजिटल ओशन भी पावर करता है इसको, आप चाहो तो वन क्लिक भी कर सकते हो। इनके पास दोनों प्लान्स हैं, पेड और ओपन सोर्स प्लान। तो जैसे आप इसके प्राइसिंग सेक्शन पे जाते हैं तो देखिए बड़ा सारा प्राइसिंग चार्ट है, थोड़ा सा समझना डिफिकल्ट होता है, बट यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा जो कहता है सेल्फ होस्टेड ऑन प्रीमिसेस, आप खुद इसको होस्ट कर लो, और यही हम करने वाले हैं। प्राइसिंग फ्री है, कम्युनिटी सपोर्ट मिलता है, इंफ्रास्ट्रक्चर आपका खुद का है, अपडेट आप खुद करने पड़ेंगे अगर कोई आता है तो। वैसे आज की डेट में बहुत सेल्फ सस्टेन्ड है ये, बहुत रेयरली अपडेट आते हैं। अप टाइम जितना हमारा सर्वर अप होगा उतना हमारा अवेलेबल जहां हम चाहते हैं। सबमिशन अनलिमिटेड, हाँ जी कितने भी अनलिमिटेड लीजिए, जितनी चाहे मशीन बड़ी कर दीजिए। बैच सबमिशन भी अनलिमिटेड है तो आप बैच सबमिशन भी कर सकते हो। पेड प्राइसिंग में ये अपना इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देते हैं जिसके अंदर मैक्सिमम प्लान जो अवेलेबल है Fifty four euros per month, जो कि ज़्यादा नहीं है कंपेरेटिवली अगर आपके पास है तो यहाँ पे आप पाँच हज़ार सबमिशन, पाँच हज़ार पर डे और उसके बाद पॉइंट ज़ीरो वन यूरो। तो अगर थोड़ा सा भी कोई चार्ज करे, मान लीजिए कि तीन चार हज़ार भी पर यूज़र, तीन हज़ार भी ज़्यादा, दो हज़ार भी पर यूज़र चार्ज करता है, तो I think this is more than enough to cover the cost. और इसमें अगर आप आ जाते हो बैच सबमिशन में तो, तो और भी आसान हो जाता है, क्योंकि फिर वो पाँच हज़ार आपकी रिक्वेस्ट नहीं जाती है, एक ही रिक्वेस्ट आपके पंद्रह बीस या सौ टेस्ट केसेस लेके जा सकती है, एक ही साथ एग्जीक्यूट कर सकती है। तो आई थिंक अगर कोई भी आपसे तीन हज़ार रुपये भी चार्ज कर रहा है तो I think it's profitable, not just good enough, it's profitable. तो तीन हज़ार में आपको बहुत सारे टेस्ट केसेस वगैरह सब दिए जा सकते हैं। और टेस्ट केसेस आपको पता है आजकल चैट जीपीटी से भी लिखवाए जाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट इंटर्न वगैरह भी लिख देते हैं। तो ये हो गया हमारा बेसिक काम। अब क्या करना है, अब बात यह है कि चलिए इसको प्लेटफॉर्म को इवैल्यूएट करना है, ताकि इनकेस आपको भी ऐसा सिस्टम कभी किसी कंपनी के लिए बनाना पड़े या खुद के लिए बनाना चाहते हो तो इसको देख पाओ एक बार। ठीक है जी, देख लेते हैं क्या क्या है। Robust, scalable, open source online code execution system that can be used to build wide range of application that needs online code execution feature. Some example includes competitive programming platform, e-learning platform, candidate assignment और recruitment. तो मतलब वही leetcode वाला सारा है। फीचर्स क्या क्या है? Quick and easy installation, quick easy इतना भी नहीं है बट हाँ कंपेरेटिवली ईजी है, अभी आपको वो भी वॉक थ्रू करके दिखाएंगे। Rich and verbose API documentation, बहुत ही अच्छा एपीआई डॉक्यूमेंटेशन है, ज़्यादा एक्सप्लोडेड नहीं है, जितना चाहिए उतना है, that is I like. Scalable architecture, sandbox compilation execution, ये सबसे अच्छा है कि हमें चिंता नहीं करनी है कि कोड हमारा मलिशियस आ गया तो किसी ने कुछ डिलीट करने की कोशिश कर दी सिस्टम को करप्ट करने की, और क्योंकि ये इतने सालों से मार्केट के अंदर है, वेल टेस्टेड वेल बीटन है। Support for 60 language, 60 language कौन ही यूज़ करता है, लोगों को तो यही डाइजेस्ट करने में मुश्किल है कि javascript में भी DSA हो जाता है तो 60 तो बहुत दूर, लोगों को तो लगता है सी प्लस प्लस जावा इसके अलावा DSA होता ही नहीं है। <laughs> खैर कोई बात नहीं। तो यहाँ पे हमारे पास जितने चाहिए वेबहुक्स भी है वैसे तो, और आप चाहो तो रिसर्च पेपर भी पढ़ सकते हो, पढ़ना चाहिए कभी, इसके भी अंदर हम साथ बैठ के रिसर्च पेपर भी पढ़ेंगे। थोड़ा बोरिंग होगा पर प्लीज़ साथ में आइएगा उस वीडियो के लिए भी, मुझे कमेंट्स में बताओ ऐसा रिसर्च पेपर भी पढ़ना चाहिए क्या साथ में। ठीक है जी, तो ये तो हो गया हमारा बेसिक कि ठीक है जी ये तो समझ में आ गया। अब बताइए कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है। इंस्टॉलेशन के लिए हम आते हैं इनके गिटहब पे और देखते हैं कि गिटहब पे क्या-क्या है अवेलेबल। ठीक है जी, बहुत सारी लाइन्स है, लेकिन इंस्टॉलेशन का कहाँ पे है? हम्म, इंस्टॉलेशन तो यहाँ पे है ही नहीं। चलिए देखते हैं इंस्टॉलेशन का कहीं तो होगा। गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे लैंग्वेज डिफरेंसेस, हम्म, बताइए जी कहाँ पे है इंस्टॉलेशन का। तो इंस्टॉलेशन का तो यहाँ पे कहीं नहीं है, बट एक छोटा सा बटन मुझे दिख रहा है ब्लैक कलर का, इंस्टॉल। ट्राई करें, चलिए जी ट्राई करते हैं। तो इन्होंने ओपन करा अपना गिटहब का एक चेंज लॉग जज ज़ीरो का और कहा कि ये रहे जी इंस्टॉलेशन। कभी भी ऐसा इंस्टॉलेशन करने से पहले एक बार इंस्टॉलेशन को आप गो थ्रू करते हैं, डायरेक्टली ओपन करके इंस्टॉलेशन मत करने लग जाना। लोगों को बस डर लगता है सर्वर पे जाने से, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। आराम से अभी आप देखेंगे थोड़ा पैसे लगेंगे मेरे, बट हम कर लेंगे इंस्टॉल।
ठीक है जी, अब ये क्या बोल रहे हैं, इंस्टॉलमेंट प्रोसेस ये रहा कि हमने रिलीजेस फिक्सेस वगैरह वो सब कर दिए हैं, और जज ज़ीरो is collectively telemetry data ये सब वगैरह। ठीक है जी, आप बताइए कैसे। जज ज़ीरो सिर्फ लिनक्स पे टेस्टेड है तो लिनक्स पे हम काम करेंगे। ये रेकमेंड करते हैं उबंटू 22.04, हम्म, 22.04 चाहे तो आप नए वाले पे भी कर सकते हैं, बट इनका रिकमेंडेड ये है तो हम इसी पे काम करेंगे। उसके बाद ये कहते हैं कि एक ग्रब फाइल, लिनक्स के अंदर एक ग्रब फाइल होती है सी टी सी डिफ़ॉल्ट के अंदर, वहाँ पे हमें इस वेरिएबल के अंदर ये वैल्यू चेंज करनी है ताकि सिक्योरली कोड आपका एग्जीक्यूट हो पाए। उसके बाद ग्रब को अपडेट भी करना पड़ेगा और रिबूट भी करना पड़ेगा। ठीक है जी, इस रिबूट में थोड़ा सा टाइम लगता है। फिर उसके बाद आपको डॉकर और डॉकर कंपोज भी इंस्टॉल करना है। ठीक है जी, ये भी कर देंगे हम। उसके बाद आपको सिंपली डाउनलोड करना है डब्ल्यू गेट से। डब्ल्यू गेट यूटिलिटी होगी तो ठीक है, नहीं तो डाउनलोड कर लेंगे। अनजिप यूटिलिटी होगी तो ठीक है, वरना वो भी इंस्टॉल कर लेंगे। लिनक्स में बाई डिफॉल्ट कुछ इंस्टॉल नहीं आता है। आई थिंक डब्ल्यू गेट तो आता ही है उबंटू के अंदर, अनजिप का मैं श्योर नहीं हूँ, देखेंगे। और उसके बाद क्या है कि आप इस वेबसाइट पे जाइए, एक रैंडम पासवर्ड बनाइए, रेडिस पासवर्ड को जज की कॉन्फ़िगरेशन फाइल में ऐड कर दीजिए। जज ज़ीरो की कॉन्फ़िगरेशन फाइल बहुत ही अच्छी है, इस पर भी देखेंगे। विजिट इस वेबसाइट को जाइए, रैंडम पासवर्ड जनरेट करिए। अरे हमने react की सीरीज़ में खुद के रैंडम पासवर्ड बना रखे हैं, हम कर लेंगे, बट अभी के लिए हम बहुत ईजी पासवर्ड यूज़ करेंगे। और पोस्टग्रेस का भी पासवर्ड ऐड कर दीजिए। देखिए सबसे अच्छी बात, रेडिस भी यूज़ हो रहा है, पोस्टग्रेस भी यूज़ हो रहा है, तो कैशिंग भी ऑटोमेटिक इनेबल होगी, यानी कि जिन कोड का अभी की तारीख, अभी तुरंत ही एग्जीक्यूशन हुआ होगा, उनका भी कहीं ना कहीं ऑप्टिमाइजेशन है ताकि सर्वर पे लोड कम आए। उसके बाद जज ज़ीरो में जाना है, रेडिस को अप करना है, उसके बाद 10 सेकंड वेट करना है, फिर उसके बाद आ, पूरा डॉकर कंपोज से अप करना है और 5 सेकंड वेट करना है। स्लीप तो इसलिए कि वेट कर लेना थोड़ा सा, ऐसे जल्दीबाजी मत करो। और दैट्स इट, आपकी आईपी पे स्लैश डॉक्स पे आपको मिल जाएगा पोर्ट नंबर इस पे। अगर आप इसके सामने एक एंजिनेक्स भी लगा दोगे तो एच टी टी पी एस पे भी चल जाएगा, वो भी कोई दिक्कत नहीं है, उस पर भी हम बात करेंगे। वैसे अगर आपको और थोड़ा सा इनके बारे में जानना है, ये सब मैं क्या क्या बोल रहा हूँ, एंजिनेक्स वगैरह ये सब, तो चाय कोड पे देखिए लोगो लगा दिया हमने यहाँ पे। आपको डेवॉप्स स्टफ के अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें यहाँ पे रखी है कि एंजिनेक्स इंस्टॉलेशन कैसे होता है, hindi में भी हम बनाएंगे इस पर सीरीज़, इंग्लिश चैनल पे ऑलरेडी सीरीज़ चल रही है। और उसके अलावा एस एस एल कैसे सेटअप करते हैं वो सब भी मैंने बना रखे हैं डॉक्स, बहुत ही जल्द आपके साथ भी ऐसी सीरीज़ शेयर करेंगे। ये वीडियो बनने वाला तो था पहले इंग्लिश चैनल के लिए, बट मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक लगा और DSA के अंदर थोड़ा क्या है, hindi ऑडियंस को बहुत मज़ा आता है DSA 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 कैसे होगा, तो मैंने सोचा आपकी क्यूरियोसिटी हम ख़त्म कर देते हैं। चलिए जी, अब हो गई बहुत सारी बातें, अब चलते हैं यहाँ से हम डॉक्यूमेंटेशन को देखेंगे। और एक हमें टर्मिनल भी चाहिएगा, ठीक है जी, ये टर्मिनल वार्प मैं मोस्टली यूज़ करता हूँ, आप भी चाहें तो जो चाहे यूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम जाते हैं अकमाई पे। अकमाई क्या है, लिनोड है। आपके पास बहुत सारे ऐसे सर्वर्स अवेलेबल हो जाएंगे, आपको ज़रूरी नहीं यही यूज़ करो। वी पी एस अगर आप सर्च करोगे तो देखिए आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, होस्टिंगर भी है, वी पी एस स्मार्ट भी, कुछ ऐसा भी होता है क्या, और और कौन से हैं, डिजिटल ओशन भी है, ये रहा डिजिटल ओशियन, वल्चर भी एक है, ब्लू होस्ट भी है, आपका जो मन करे यूज़ करो। मैं डिजिटल ओशन भी यूज़ करता हूँ, मैं लिनोड भी यूज़ करता हूँ। तो अभी के लिए मैं एक लिनोड बना लेते हैं। तो लॉगिन कर लीजिएगा, बेसिक लॉगिन है। उसके बाद क्रिएट लिनोड, ये मेरा वैसे भी टेस्ट अकाउंट है, इस पर सिर्फ टेस्टिंग ही करते हैं हम। तो यहाँ पे इन्होंने बोला था उबंटू की मशीन यूज़ करनी है, ठीक है जी, हम सर्च कर लेते हैं उबंटू। इन्होंने बोला था 22.0.4 LTS, तो ये एल टी एस ही हम यूज़ कर लेते हैं। इसमें और इसमें अंतर क्या है पता नहीं, एक बार देख लेते हैं वापस से कि जज ज़ीरो क्या बोल रहा है, उसको भी 22.4 ही चाहिए, ठीक है, हम भी यही यूज़ कर लेते हैं। उबंटू 22.4 फर्स्ट वाला यूज़ कर लेते हैं, पता नहीं क्यों पर ठीक है। उसके बाद रीजन, मेरे लिए आई थिंक मुंबई सबसे पास में होगा, आ, क्योंकि राजस्थान में तो कौन ही सर्वर डाल रहा है। दिल्ली भी है क्या? होना तो नहीं चाहिए, नहीं दिल्ली तो नहीं है, मुंबई है, ठीक है, मुंबई में चलते हैं। उसके बाद अब आता है मशीन का खर्चा, आप कितनी मशीन अफोर्ड कर सकते हो उस बेसिस पे होगा। वैसे तो आप देख सकते हो सिर्फ छत्तीस डॉलर महीने में आपको बहुत ही अच्छी मशीन और चार टीबी का बैंडविड्थ मिल जाता है, जो कि बहुत है। आप इस पे आराम से ये मान के चलिए कि अगर ठीक ठाक आपका रन टाइम है और ठीक ठाक यूज़र्स आ रहे हैं तो आई थिंक ये बहुत मोर देन इनफ है। वैसे तो हम जाते हैं शेयर्ड सीपीयू पे, क्योंकि डेमो है तो छोटा ही मशीन हम यूज़ करेंगे। पाँच डॉलर की भी मशीन है, बारह डॉलर की भी है, थोड़ा फास्ट हो जाएगा, चलिए आपके लिए बारह डॉलर वाली मशीन हम यूज़ कर लेते हैं। आ, दो टी बी बैंडविड्थ है, आई थिंक इसमें ही मैं आराम से मान लीजिए दस पंद्रह हज़ार यूज़र तो ईजिली अकोमोडेट कर सकता हूँ इस मशीन में भी। दो टी बी है, एग्जीक्यूशन दो जी बी ठीक है, but I think four G B ले लूँगा तो मैं आराम से ईजिली, सिर्फ चौबीस डॉलर, ज़्यादा कुछ है भी नहीं। अगर मैं आपसे एक से थाउजेंड रुपीज़ भी चार्ज करूँ महीने का तो more than enough. Okay, label, label हम इसको देंगे हमारा जज, जज साहब, ठीक है, थोड़ा नाम तो फन होना चाहिए ना, ठीक है। टैग वैग की मुझे ज़रूरत नहीं है, प्लेसमेंट की ज़रूरत नहीं है, पासवर्ड, हाँ पासवर्ड हम यहाँ पे रखेंगे, ठीक है जी, पासवर्ड स्ट्रेंथ गुड है। अभी मैं एस एस एच कीज़ ऐड नहीं कर रहा हूँ और हम रूट पासवर्ड से ही लॉगिन करने वाले हैं। हाँ जी, कुछ लोग बहुत ही पैनिक हो जाएंगे। अभी मैं आपको यहाँ पे ना वीपीसी, फायरवॉल ये सब नहीं सिखाएंगे, हम सब कुछ स्किप करते हुए क्रिएट लिनोड करेंगे। जैसे ही हम क्रिएट लिनोड करेंगे इसको लगेगा थोड़ा सा टाइम, प्रोविजनिंग मतलब मशीन स्पिन हो रही है। अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मैं बता दूं कि हम रूट से क्यों लॉगिन करेंगे और क्यों मैं ये सब बता रहा हूं आपको। रूट से लॉगिन करना इतना ठीक नहीं है। अगर मेरे को प्रोफेशनली इसको डिप्लॉय करना होता तो मैं एक छोटा सा डॉक्यूमेंटेशन यहाँ और पढ़ता, वो की है सर्वर सेटअप एंड हार्डनिंग। इसके लिए मैंने ऑलरेडी डॉक्स लिख रखा है कि सर्वर सेटअप किस तरह से किया जाता है। तो वहाँ पे मैंने बता रखा है कि कैसे अपग्रेड करें, अपडेट करें, एक नया यूज़र बनाएं और फिर उसको लॉगिन करें, एस एस एच से लॉगिन करें, ये सारा डिटेल मैंने बता रखा है। कभी फुर्सत में जब हम इस पे पूरी चर्चा करेंगे कि सर्वर को हार्डन कैसे किया जाता है, सिक्योरिटी कैसे मेंटेन की जाती है, वहाँ पे हम बात करेंगे। अभी के लिए ये वाला पार्ट मैं स्किप कर रहा हूँ। तो जो भी लोग कमेंट में कहें कि अरे ये तो सिक्योर नहीं है, अरे अभी सिक्योरिटी की बात नहीं कर रहे हैं, वो भी कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, हो जाता है वो भी।
तो यहाँ पे इसको रिलोड करके देखते हैं, अगर होपफुली हमारा प्रोविज़न हो गया होगा। थोड़ा सा टाइम तो लगता है, उसमें क्या कर सकते हैं। आ, ये बूटिंग भी हो रहा है, अभी हमें एक बार रीस्टार्ट भी करना पड़ेगा। और हाँ जी, कुछ नहीं कर सकते उसका, हम रीस्टार्ट भी होगा ही और उसमें भी टाइम लगेगा ही। तब तक आप लोग कमेंट्स वमेंट्स कर दीजिए। ठीक है, रनिंग हमारी मशीन चल रही है जी। अब क्या करना है, हमें एसएसएच करना है इस मशीन के अंदर, क्योंकि हम सारे कमांड जितने भी सब है मशीन के अंदर अब करना चाहते हैं। ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट है नहीं, इतना लोग जो डराते हैं इतना डरने का भी नहीं है, आराम से हो जाता है। चलिए जी, इसको कॉपी करते हैं हम और चलते हैं हमारी मशीन के ऊपर और इसको करते हैं कि हमें जी एसएसएच करना है, यानी कि लॉगिन करना है अपनी मशीन के अंदर, रूट और जो भी उसका नाम है। एंटर किया, ये बोलेगा फिंगरप्रिंट कनेक्शन रिफ्यूज्ड। कई बार ऐसा आएगा आपके पास भी, क्योंकि क्या होता है मशीन रिबूट हो ही रही होती है, तो रनिंग है अभी और थोड़ा सा कई बार टाइम लग जाता है, कम्प्लीटली नॉर्मल है, ये सब होता है। ओके, वापस से एक बार चला के देखते हैं। हाँ जी, अब चल गई है। फिंगरप्रिंट एक्सेप्ट करने के लिए बोलता है। फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करते हो तब ये बोलता ही है, तो आप यहाँ पे सिंपल यस कर सकते हो, दैट्स इट. यस करके हमने किया एंटर। अब इसने बोला पासवर्ड डालो। अब होपफुली मुझे जो पासवर्ड है मुझे याद है अभी भी, होपफुली पासवर्ड मैं काफ़ी भूल ही जाता हूँ, और होपफुली ठीक है जी। जैसे ही आपको दिखाई दे रूट एट लोकल होस्ट, मतलब अब आ चुके हो आप इस मशीन के अंदर। अब इन मशीन के अंदर जैसे ही आप आ जाते हो तो सबसे पहले एक दो कमांड तो आपको देखना ही नहीं है, वो हमेशा चलाना ही होता है, क्योंकि उबंटू की मशीन है तो एप्ट से सब कुछ चलेगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एप्ट अपडेट, क्योंकि मशीन में कई वनरेबिलिटीज़ होती है, कई पैकेजेस होते हैं जो अपडेट कर ही लेने चाहिए। सबसे पहले हमेशा अपडेट ही चलाना चाहिए, तो अपडेट हो जाता है। अब जो लोग लिनक्स यूज़ करते हैं रेगुलर उनको तो पता ही है, ये सब काम होता ही है बेसिक। तो चलिए जी, हाँ, इस वीडियो को मैं कुछ फास्ट फॉरवर्ड वगैरह नहीं करूँगा ताकि आप भी देखें कि हाँ टाइम लगता है चीज़ों में और चीज़ें किस स्पीड से होती हैं। नेक्स्ट स्टेप है कि अपडेट होने के बाद अब इसको हम अपग्रेड कर सकते हैं। ये मशीन ऑफकोर्स अपग्रेड होगी आ, क्योंकि ये थोड़ा सा पुराना वर्जन है उबंटू का और इस टाइम पे कुछ कर्नल अपडेट्स वगैरह आए थे जहाँ तक मुझे ध्यान है। तो पक्की बात है, यस करूँगा तो कुछ अपग्रेड होगा। और कई बार यहाँ पे सिस्टम रिबूट भी माँगता है, उसमें टाइम लगता है, तो उसका कुछ नहीं कर सकते हैं। हाँ जी, चलिए, ओके। बाय द वे, जब तक ये आता है आपको डॉक्यूमेंटेशन थोड़ा सा और रिबूट के टाइम आपको थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन और घुमा देंगे, क्योंकि ये तो आई थिंक जल्दी ही हो जाएगा। Seventy, eighty five percent, ninety percent, देखिए इसको आप भी। ऑल राइट, ठीक है, I think almost done. Generating boot init R D, यानी कि कुछ ना कुछ कर्नल में अपग्रेड आएगा। <laughs> ठीक है, देखते हैं होपफुली। कई बार ऐसे ही बैठे रहना पड़ता है, कुछ और कर भी नहीं सकते।
हाँ जी, ये देखिए kernel update newer kernel available. ठीक है जी, कर दीजिए, एंटर कर दीजिए। टैब पे आते हैं और ओके कर देते हैं कि ठीक है, जो भी सिस्टम रीस्टार्ट करना है कर लीजिए। आई थिंक मशीन को रीस्टार्ट की ज़रूरत नहीं लगेगी। No container needs to restarted, no user sessions are running outdated binaries. ठीक है, अभी तो मुझे कुछ अपडेट अपग्रेड नहीं करने की ज़रूरत, क्योंकि अब कुछ कर्नल बाइनरीज अपग्रेड हुई है तो वापस से अब एप्ट अपडेट चलाना पड़ेगा। अब आप पूछ रहे होंगे सर डायरेक्ट ही अपग्रेड अपग्रेड चला लेते, पहले अपडेट क्यों नहीं? कई बार क्या होता है कुछ बाइनरीज कुछ पैकेजेस को पहले अपडेट करना होता है ताकि वो कर्नल पे पहुंच पाए और उसको अपडेट कर पाए। तो सिंटैक्स और स्टेप ऐसा ही होता है, इसमें ज़्यादा वक्त होपफुली नहीं लगेगा। ओके, सब कुछ अपडेटेड है। तो ये हमारा हो गया बेसिक। अब यहाँ पे छोटा सा एक पॉज लूँगा और आपको बताना चाहूँगा कि हाँ जी, यहाँ पे जितना भी काम रूट से है वो नहीं करना चाहिए, हमें एक यूज़र क्रिएट कर लेना चाहिए और उससे लॉगिन करना चाहिए। इनफैक्ट रूट यूज़र को डिसेबल भी करना चाहिए। बट आपको ये बता दूं, हाँ जी मुझे ये सब पता है कि कैसे रूट यूज़र डिसेबल वगैरह करते हैं। अभी के लिए हम ट्यूटोरियल के लिए स्किप कर रहे हैं। मुझे पता है बहुत सारे लोग आते हैं, स्पेशली ट्विटर में तो इतने आते हैं कि अरे आपने ये कैसे बताया, ये ख़राब। <laughs> नहीं नहीं, कुछ ख़राब नहीं बताया, इंटेंशन तो सही थे। ठीक है, चलिए अब चलते हैं जज जीरो पे कि कहाँ गए इंस्टॉलेशन। अब इन्होंने कहा कि एक काम करिए, इसको ओपन करिए फाइल को slash E T C default grub को। ठीक है जी, ओपन कर लेते हैं। विम तो नहीं चलाएंगे, नैनो ही चला लेंगे। तो नैनो के अंदर हम जाते हैं slash E T C slash default, आपको दिख जाएगा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट, और इसके अंदर एक ही फाइल है हमारे पास ग्रब। ग्रब डी भी है वैसे तो, बट हमारे को एक ही फाइल चाहिए ग्रब। इसको जैसे ही ओपन करोगे नैनो के अंदर आपको दिखेंगे बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन। अब हमें जो ऑप्शन चाहिए ना वो सिर्फ यहीं पे है। देखिए दो ऑप्शन है यहाँ पे, एक है grub command line Linux default और एक है ग्रब कमांड लाइन लिनक्स। हमें जो चाहिए वो है ग्रब कमांड लाइन लिनक्स। ठीक है, दिख ही रहा है आपको यहाँ पे। इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर वैल्यूज़ मुझे ये ऐड करनी है। तो ठीक है जी, कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे जाते हैं और बोलते हैं कि ठीक है जी इनको मुझे चेंज करना है, तो ऐड कर देते हैं। विम के अंदर थोड़ा सा लाइन के एंड में थोड़ा फास्ट पहुंच जाता, बस इतना ही होता, और तो क्या होता। ठीक है जी, चलिए आते हैं यहाँ पे और पेस्ट किया इसको, दैट्स इट. अब क्या करना है, अब देखिए नीचे यहाँ पे पढ़िए, राइट आउट करने के लिए कंट्रोल प्लस ओ प्रेस करिए। तो ठीक है जी, कंट्रोल ओ प्रेस करा, इसने कहा इसी फाइल में लिख दूं, हमने एंटर कहा, इसी फाइल में लिख दो। उसके बाद कंट्रोल और एक्स कहा एग्जिट कर जाओ। ठीक है जी, तो ग्रब के अंदर जो एंट्री करवाना चाहते थे ताकि हमारा कोड एक सिक्योर एनवायरनमेंट में एग्जीक्यूट हो इस जज जीरो के अंदर, वो इन्होंने करवा दिया। अब इन्होंने कहा कि उसके बाद क्या करो, अपडेट करो ग्रब को। ठीक है जी, कर देते हैं सूडो अपडेट ग्रब, ये लीजिए कर दिया अपडेट। अब इसके बाद उन्होंने कहा कि एक काम करिए, उसके बाद रिबूट भी कर लीजिए। अब रिबूट वाले टाइम पे बहुत बहुत तो क्या मतलब, हाँ ठीक ठाक टाइम लगता ही है। और यहाँ पे हमने कहा कि ठीक है जी रिबूट कर दो। अब रिबूट आप देखोगे तो आपका कनेक्शन क्लोज हो जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है मशीन रीस्टार्ट हुई है। आपको यहाँ पे भी लिनोड के अंदर दिख जाएगा कि मशीन आपकी टर्न ऑफ है। अब यहाँ पे घबरा मत जाना, कई बार क्या होता है मशीन को रीबूट होने में टाइम लगता है और देखेंगे थोड़ी देर में कि हाँ शटडाउन हो गई है और उसके बाद रीस्टार्ट भी हो गई है। इतनी जल्दी तो नहीं हुई होगी।
हाँ, अभी ऑफलाइन है। <laughs> इतनी जल्दी तो कोई मशीन सर्वर में किसी भी क्लाउड में नहीं रीस्टार्ट होती है। तो जब तक कि मशीन हमारी थोड़ी देर ऑफलाइन रहती है एक्चुअली में, क्योंकि सारी सर्विसेज वगैरह सब शट डाउन होता है। यहाँ से भी कर सकते थे हम, बट अभी के लिए हम ठीक है यहाँ पे रहते हैं। अब उतनी देर हम चल लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको टॉप पे चलेगा तो जब तक हमारे आते हैं तब तक हम बता देते हैं कि हमारे पास बहुत सारे कोर्सेज भी हैं, आप बहुत सारे फ्री भी हैं, कुछ पेड भी हैं। पेड हमारे कुछ ही देर के लिए रहते हैं। और अगर कुछ भी नहीं लेना तो एटलीस्ट इन डेली क्विजेस को लेना, ताकि आपकी इंटरव्यू प्रिपरेशन, एप्टीट्यूड वगैरह सबका काम हो जाए। ये बिल्कुल फ्री है, Chai Code ऐप में भी मिलते हैं। और इनकेस अगर आपका कोर्स लेने का मन है, क्योंकि कोर्सेज लिमिटेड सीट्स होती है, हम कोर्सेज के अंदर पाँच हज़ार दस हज़ार स्टूडेंट्स नहीं लेते हैं, हमारे कोर्सेज के अंदर लिमिटेड स्टूडेंट्स होते हैं। तीन सौ पे तो हम वैसे ही एंट्रीज सारी बंद कर देते हैं। थोड़ा सा हो सकता है आपको एक्सपेंसिव लगे टेन थाउजेंड देके, लेकिन क्या है, हम यहाँ से पैंतीस दिन बाद, सिक्सटी डेज़ बाद यही मिलेंगे, तब तक आप कह रहे होगे सर अभी भी DSA नहीं हुआ, और जो लोग कोर्स में होंगे उनका हो जाएगा। उसके अलावा आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ थर्टी डेज़ है, कोर्स का एक्सेस आपको थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ तक रहता है। तो इनकेस अगर कुछ मिस हो गया है या रिवाइज़ करना है तो आप आराम से अपने स्केल पे भी कर सकते हैं। ये हमारा बैच टू है, बैच थ्री तो हमारा बहुत लेट आने वाला है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में है। और बाकी फ्री कोर्सेज तो हैं ही बहुत सारे, और आप देख लीजिएगा इंग्लिश hindi जिसमें आपको चाहिए आप ले सकते हो। ठीक है, तो प्रमोशन भी हो गया और तब तक हमारा मशीन भी रिबूट हो गई होगी। ठीक है, मशीन भी रिबूट हो गई है। देखिए दो काम हो गए ना एक साथ। आई थिंक थोड़ा सा एक रीलोड और लगेगा, स्टैट्स नहीं आए मशीन के अभी तक। विल बी अवेलेबल शॉर्टली, आने चाहिए थे स्टैट्स तो आई थिंक अभी हो चुके हैं। ठीक है, चलिए करके देखते हैं एक बार, अगर नहीं होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या रिजेक्ट मार देगा कनेक्शन को, नहीं मारा। ऑल राइट, ओके, तो ठीक है, अभी मशीन के अंदर हम वापस आ गए हैं और चलते हैं जज ज़ीरो के डॉक्यूमेंटेशन पे। ठीक है जी, अब ये बोल रहा है डॉकर और डॉकर कंपोज इंस्टॉल करना है। वैसे तो देखिए आप एक छोटा सा गूगल सर्च करेंगे कि how to install Docker in Ubuntu, how to install Docker Compose in Ubuntu, दो ही मिनट में हो जाएगा, बट मैं आपका यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं सीधे आपको कमांड बता दूंगा। जो कमांड है एप्ट इंस्टॉल और उसके बाद आप बोल सकते हैं सीधा डॉकर। तो हमने जैसे ही एप्ट इंस्टॉल डॉकर बोला, अब डॉकर आपके पास एप्ट यूटिलिटी जाएगी डॉकर के पास, उसको लेके आ जाएगी और इंस्टॉल कर देगी। यूजुअली बहुत फास्ट होता है। उसके अलावा हम चाहें तो डॉकर कंपोज को भी इसी तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, बहुत ईजी है। तो देखा, और हम ऑलरेडी सूडो थे, रूट थे, तो कुछ ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ा, वरना सूडो इंस्टॉल कर देते, बस इतना सही अंतर आता। डॉकर कंपोज में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि इसकी यूटिलिटीज़ और ज़्यादा है, जैसे पिग्जी और ये D N S, Python three, काफ़ी कुछ लगता है डॉकर कंपोज को। ठीक है जी, ये हमने इंस्टॉल कर दिया, जैसा इन्होंने कहा फटाफट से इंस्टॉल कर दो, हमने कर दिया। उसके बाद इन्होंने कहा कि डब्ल्यू गेट से आप ये जिप फाइल ले आओ। ठीक है जी, अगर डब्ल्यू गेट एरर देगा तो हम डब्ल्यू गेट भी इंस्टॉल कर लेंगे।
तो आई थिंक डब्ल्यू गेट आ गया। अब इसको रखना कहाँ पे ये आपके ऊपर है। मैंने तो अभी आ, मेरे रूट डायरेक्टरी में ही रख दिया, बट ठीक है। अब इसको अनजिप कर देते हैं। तो अनजिप जज, ओके अनजिप नहीं है हमारे पास में तो इंस्टॉल कर लेते हैं। एप्ट इंस्टॉल अनजिप। ये मेरा जो टर्मिनल है वो सजेशन देता ही रहता है, वो AI पावर्ड है तो <laughs> वो देता ही रहता है, उसका तो काम ही यही है। ठीक है, तो अनजिप अप कर लेते हैं। ओके, अनजिप हो गया है, एल एस करके देख लेते हैं, सी डी जज के अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या क्या है। दो ही चीज़ें हैं, एक डॉकर कंपोज डॉट यामल और एक है कॉन्फ़िगरेशन फाइल। तो हम चलते हैं पहले कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर और फिर आपको बताते हैं क्या क्या चीज़ें आपको सेट करनी है। वैसे तो डॉक्स में लिख रखी है। तो जज कॉन्फ को नैनो से ही ओपन कर लेते हैं और ये मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगती है जज ज़ीरो की। यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन देखिए किस लेवल की आपको दे रखी है। आप टेलीमेंट्री देना चाहते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह दीजिए, नहीं देना चाहते कोई बात नहीं। जज ज़ीरो रीस्टार्ट, कितनी बार रीस्टार्ट, डिफ़ॉल्ट टेन है, रीस्टार्ट मैक्स ट्राइज। उसके अलावा मेंटेनेंस मोड भी आपको दे रखा है, यहाँ पे मेंटेनेंस के मैसेज भी देख रखे हैं। इनेबल वेट रिजल्ट कि जब तक यूज़र क्यू में है उसका कोई आपको अगर क्यू देना है कि hey Chai code is setting up environment और Chai code will take your question in the queue, आप यहीं पे सेट कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट सेट है ट्रू का, that is user can request to wait for the result. बहुत ही अच्छा। कंपाइलर ऑप्शंस भी है यहाँ पे, डिफ़ॉल्ट ट्रू है और रहते ही हैं। List language names separate by space, ये ठीक है, सारी लैंग्वेजेस की आपकी ऑप्शन मिल जाएगी। इनेबल कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट्स, जितने भी आपको चाहिए वो सब आप इसमें कर सकते हो। मैक्स सबमिशन बैच साइज, कितना बैच साइज होना चाहिए, ट्वेंटी बैच साइज, यानी कि ट्वेंटी इनपुट आउटपुट को आप एक साथ बैच में करके और भेज सकते हो। आपको ज़्यादा चाहिए कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर लो, फोर्टी कर लो, हंड्रेड कर लो एक साथ में, तो बस कॉन्फ़िगरेशन चेंज है और कुछ भी नहीं है। उसके अलावा देखिए कॉल बैक ट्राइज सब कुछ दे रखा है। हम जिसको देखना चाह रहे हैं वो है हमारा रेडिस। अगर आपको याद हो तो हमने रेडिस के बारे में देखा था कि आपको रेडिस का पासवर्ड सेट करना है और पोस्टग्रेस का करना है, तो इसलिए हम बाकी कॉन्फ़िगरेशन भी पढ़ रहे हैं, अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और उसको भी हम कर लेंगे। तो आते हैं हम जज ज़ीरो के इंटरवल पे, काउंट पे भी, ठीक है, इतना तो नहीं करना। मैक्स क्यू साइज़ भी है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। वैसे तो hundred queue size is more than enough, आपके ज़्यादातर काम हो ही जाते हैं इसमें। बड़ी बड़ी वेबसाइट्स के हो गए, नाम तो नहीं लेना चाहूँगा किसी का, बट ऑलमोस्ट सभी के बैकएंड पे यही चल रहा है। और देखिए सबसे अच्छी बात है डिस अलाउ ओरिजिन भी है और अलाउ ओरिजिन भी है। मतलब कि अगर आपने मान लीजिए कोई फ्रंट एंड बनाया है बड़ा सुंदर सा दिखने वाला, जिसमें आपने मोनाको कोड एडिटर लगाया है, अच्छा आपको मोनाको कोड एडिटर भी कभी हमने डिस्कस नहीं करा, तो मोनाको एडिटर, तो मोनाको एडिटर आपका वी एस कोड एडिटर ही है एक्चुअली में, और ये ओपन सोर्स अवेलेबल है, तो आपको वी एस कोड जैसा एनवायरनमेंट किसी को देना है तो आप दे सकते हैं। तो ये रहा मोनाको आपका, इस तरह का एडिटर आपको मिलता है। आप चाहो तो यहाँ पे डार्क थीम भी यूज़ कर सकते हो, और आपको इस एडिटर में बाय डिफ़ॉल्ट सजेशंस भी मिलते हैं जिसके भी आपको चाहिए सजेशंस। तो देखिए यहाँ पे हटाते हैं इसको, ये देखिए कंसोल, तो हाँ जी मोनाको एडिटर इस तरह से है।
तो मैं जो कह रहा था कि सपोज करिए आपको कभी अच्छा सा एडिटर बनाना है, मोनाको एडिटर फ्रंट एंड पे, ताकि वो सारी रिक्वेस्ट यहाँ पे भेजे और आप उसको एग्जीक्यूट करवाएं और रिजल्ट रिस्पॉन्स लेके अच्छे से दिखाना चाहें तो मोनाको एडिटर यूज़ कर सकते हैं। और उस वेबसाइट का पूरा आईपी आप यहाँ पे अलाउ ओरिजिन में डाल सकते हैं। देखिए कितना अच्छा चीज़ है। डिसअलाउ ओरिजिन ताकि हर कोई इस पर रिक्वेस्ट ना मार सके। अलाउ आईपी भी कर सकते हैं आप, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अब हम चलते हैं हमारे ऑथेंटिकेशन टोकन भी आप कर सकते हैं। Default empty authentication is disabled, but आप कर सकते हो इनेबल की लॉग्ड इन यूज़र ही जब टोकन साथ में भेजेंगे तो ही हम यहाँ पे उनको करेंगे। अच्छी चीज़ है। उसके अलावा और क्या क्या है, हेडर साइज़, टोकन साइज़, ये रहे हमारे रेडिस के अब कॉन्फ़िगरेशन। अब आए हैं रेडिस साहब। तो रेडिस होस्ट रेडिस है, पोर्ट 6379 जो कि डिफ़ॉल्ट रेडिस पोर्ट होता है। पासवर्ड अब यहाँ पे डिफ़ॉल्ट इन्होंने कह रखा है no default must be set, तो हम कर देते हैं सेट 1122334455। अच्छा पासवर्ड सेट कीजिएगा आप, अभी तो डेमो है, ऐसे आ मत जाइएगा वापस से ट्विटर पे, अरे ये भी कोई पासवर्ड है, अरे प्लीज़। और आप सोच रहे होंगे ये तो बहुत अनोइंग बात है, मुझसे पूछे कितना अनोइंग है जब लोग ऐसे आते हैं। कोई बात नहीं, खैर उनका भी हक बनता है। तो हमारे पोस्टग्रेस के अंदर भी आ चुके हैं जज जीरो यूज़र नेम, ये रहा हमारा पोस्टग्रेस का भी पासवर्ड, बोल रखा है उसने साफ, पढ़िए, जितना पढ़ेंगे उतना अच्छा काम आएगा। One one two two three three four four five five. अब देखिए ये हमने सेट कर दिया है, बट अकॉर्डिंग टू रिकमेंडेशन हमने काम नहीं किया है। इन्होंने तो बताई थी वेबसाइट, हमने नहीं मानी बस कि ये देखिए पासवर्ड वेबसाइट है रैंडम डॉट ऑर्ग, यहाँ पे आप रिफ्रेश करेंगे हर बार आपको नया पासवर्ड मिलता है, कुछ ऐसा बड़ा सा सेट कर दो। हमने कहा ठीक है, हम नहीं मान रहे बात, <laughs> अच्छी बात तो नहीं है बट ठीक है। आप चाहो तो और भी यहाँ पे आपको जितना पढ़ना है आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो। सीपीयू लिमिट भी है, सीपीयू एक्स्ट्रा टाइम भी है, वॉल लिमिट टाइम भी है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। इसको ज़्यादा आपको सेट करना ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि जितना डिफ़ॉल्ट है वो ठीक है। इनको आप ऑन द गो पोस्टमैन से रिक्वेस्ट में भी कर सकते हो सेट, वो भी आपको बताऊंगा कि कैसे इसको सेट करते हैं। जो आप बोलते हैं ना कई बार कि आपका टाइम आउट आ गया है कई एप्लीकेशंस में या leetcode में आपने कभी डीपी के क्वेश्चंस करें वो टाइम आउट, वो सब इन्हीं की वजह से आता है। ठीक है जी, तो अभी के लिए ठीक है, इतना ही करते हैं। तो कंट्रोल ओ प्रेस करते हैं, राइट कर दीजिए, उसके बाद कंट्रोल एक्स, तो ठीक है जी, अब हो गया हमारा काम। अब क्या करना है, बस अब रीस्टार्ट करना है, लेकिन लेकिन थोड़ा सा आराम से रीस्टार्ट करना। सबसे पहले तो फोल्डर के अंदर हम ऑलरेडी हैं, आपको क्या है बेसिकली एक डॉकर कंपोज फाइल ये दिखनी चाहिए जब आप एलएस करो यहाँ पे, तो ये फाइल नहीं दिखेगी तो डॉकर कंपोज कमांड चलती नहीं है। तो ये आ गए हम यहाँ पे। सबसे पहले हमें docker compose up dash D और डी बी रेडिस, ये इसलिए हमें चाहिए क्योंकि क्या है, सबसे पहले रेडिस अलग से एक स्पिन हो जाना चाहिए डॉकर कंपोज में, ताकि, और याद रखिएगा डैश डी मोड इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिटैच मोड, वरना टर्मिनल फ्री नहीं होगा। एज इट इज़ इसको एंटर कर देते हैं। अब क्या होगा, ये जाएगा डॉकर के पास, वहाँ से एक रेडिस इमेज डाउनलोड करेगा, एक ही बार डाउनलोड होता है, बार बार नहीं होता है, और उसको यहाँ पे आपके लिए कॉन्फ़िगर करके रख लेगा।
तो इसमें लगता है थोड़ा सा टाइम, बट क्योंकि सर्वर का बैंडविड्थ है, आपकी बैंडविड्थ से कुछ नहीं जा रहा है, सब कुछ सर्वर की बैंडविड्थ से जा रहा है, इसलिए रिलेटिवली फास्टर होता है। और और अच्छी मशीन है तो थोड़ा सीपीयू भी पावरफुल मिल जाता है। इसके बाद ये कह रहे हैं थोड़ा सा वेट कर लो यार, क्योंकि कई बार कंटेनर ना इतनी जल्दी अप नहीं होता है। करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप ऐसे भी बैठ के वेट करोगे तो भी ठीक है, बट इन्होंने क्या है कि उनको भी पता है कि लोग बाग बहुत समझदार है, और एक छोटी सी बात कि थोड़ा सा वेट कर लो ये समझ में आती नहीं है, और फिर आ जाते हैं और ये जज जीरो नहीं चल रहा, इसलिए उन्होंने कहा नहीं हम तो कमांड ही लिख देंगे कि अब दस सेकेंड आप वेट ही करो, वैसे ज़रूरत नहीं थी। ठीक है जी, मान लेते हैं। अब हम फाइनली क्या कर रहे हैं, Docker compose up dash D. अब इस कमांड के अंदर क्या हो रहा है कि जो ये डॉकर कंपोज के अंदर पूरा लिखा हुआ है, बाय द वे आप इसको चेक कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है, हम नैनो से इसके अंदर भी जा सकते हैं और इसको भी चेक कर सकते हैं। डॉकर कंपोज यामल, तो देखिए पूरा डॉकर का आप देख सकते हैं कैसे कैसे सर्विसेज अप कर रहा है, क्या क्या पोर्ट है, क्या क्या प्रिविलेज मोड है, वर्कर इमेज, डेटाबेस, पूरे वॉल्यूम्स, रेडिस कहाँ पे क्या हो रहा है, सब कुछ आपके पास आ रहा है। तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है, हमें वो Code भी समझ में आता है, आपको भी आ जाएगा जल्दी। तो हम क्या करते हैं उसके बाद आ, सीधा सब कमांड चलाते हैं Docker compose up dash D. ये जो डी बी रेडिस दिख रहा है ये मत देखिएगा क्योंकि ये सिर्फ सजेशन है, ये कमांड का पार्ट नहीं है। मैं एस्केप भी कर सकता हूँ आई थिंक, नहीं नहीं कर सकता। इसको हम जैसे ही रन करेंगे, अब प्रॉपर जज जीरो की जो इमेज है, जो source Code है, जो हमें गिटहब पे पूरा दिखा था, उसका एक कंटेनराइज्ड इमेज भी है। अब उसको जाके लेके आएगा जो कि थोड़ा सा हैवी है कंपेयर टू रेडिस। रेडिस तो बहुत ही छोटा है। तो आप देख रहे हैं चल रहा है काम, और इसीलिए मैंने थोड़ी सी बड़ी मशीन ली थी क्योंकि मुझे लगा कि शायद वो छोटी मशीन हमारे बीच डेमो में ही ना रुक जाए। वैसे तो मुझे दिख रहा है कि इतना ज़्यादा कुछ यूटिलाइजेशन हो नहीं रहा और हमारा काम हो सकता है ऐसे। ऑल राइट, तो होपफुली वेट ही कर सकते हैं और तो क्या ही कर सकते हैं। आपको भी और कुछ पढ़ना हो तो मुझे बता दीजिएगा इस तरह से कमेंट सेक्शन में। और भी चीज़ें, बहुत सारा Open-Source वर्ल्ड है मार्केट के अंदर और आधे से ज़्यादा स्टार्टअप क्या बड़ी बड़ी कंपनियां भी इन्हीं Open-Source प्रोजेक्ट्स पे चल रही है, उसके ऊपर लेयरिंग कर करके चल रही है। एफ एफ एम पेग भी ऐसी एक लाइब्रेरी है, जज जीरो भी ऐसी एक लाइब्रेरी और भी है, एक और भी है जज जीरो जैसा, वो code execution के लिए ज़्यादा ट्रस्टेड है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जज जीरो का तो अपना एक अलग यूज़ केस है आ, कि इनपुट्स और आउटपुट्स को देने का, बट ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। होपफुली प्लीज़ यार जल्दी कर दो थोड़ा सा, चल तो रहा है देखिए काम। बाय द वे आप में से कितने लोगों ने डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना शुरू करा Chai Code पे? हमने काफ़ी अपडेट करे हैं डॉक्यूमेंटेशन, तो आप भी देखिएगा। Nginx Ubuntu, Nginx installation, कभी इसको एनजिनक्स के पीछे भी रख सकते हो आप, ठीक है। वेब सर्वर होता है, और तो क्या ही करें, ठीक है जी। इनकी प्राइसिंग, हाँ जब आप इंजीनियर बन जाएंगे ना और कंपनियों में काम करेंगे तब इन जैसी प्राइसिंग को इवैल्यूएट करना भी पड़ता है आपको कि हाँ बताइए 2000 पर डे सबमिशन ठीक रहेगा या 5000 पर डे। वैसे तो मुझे लगता है 500 सबमिशन पर डे भी ठीक ही है इनिशियल स्टेट में, बट ठीक है। ऑल राइट, चल रहा है काम तो। इतना टाइम लगना तो नहीं चाहिए। चलिए तब तक जज ज़ीरो पे ही हम घूम लेते हैं, और कुछ काम तो है नहीं। तो जज ज़ीरो पे आते हैं और एक बार और इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं ताकि हम रेपो देख पाएँ। अब देखिए इस रेपो के अंदर ना ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग रेपो है। अब चलिए हम चल के देखते हैं कहाँ कहाँ पे क्या क्या है। जज ज़ीरो एंट्री पॉइंट, और हमें इसके एपीआई डॉक्यूमेंटेशन भी पढ़ने हैं। जेम फाइल भी है यहाँ पे, जितना भी देखना है आपको, रूबी जेम्स, हाँ जी। अब रूबी ऑन रेल्स की क्या ही बात करें ज़्यादा, डॉक्स भी यहाँ पे अवेलेबल है, एपीआई डॉक्स हैं, चलिए इनको ही देख लेते हैं। Authentication, host name docs dot M D, ठीक है जी। ये रहे जज ज़ीरो के इंस्टॉलेशन, एपीआई डॉक्यूमेंटेशन, तब तक यही पढ़ लेते हैं। हम्म, ये रहे हमारे एपीआई के डॉक्यूमेंटेशन। अच्छा डॉक्यूमेंटेशन है कि किस तरह से आपको भेजना है। तो देखिए यहाँ पे आपके पास गेट लैंग्वेजेस भी है, किस तरह से लैंग्वेजेस ले सकते हैं, और आपके सबमिशंस भी है यहाँ पे। क्रिएट अ सबमिशन का भी पूरा देख रखा है, किस तरह से सबमिशन आप क्रिएट कर सकते हो, इनको भी पढ़ेंगे अभी हम। होपफुली ओके ओके होपफुली अभी हमारे पास जज ज़ीरो अप एंड रनिंग है। अब अकॉर्डिंग टू डॉक्यूमेंटेशन हमारा जज ज़ीरो I P पे स्लैश टू थ्री फाइव एट पे रन होना चाहिए, टू थ्री फाइव एट पे। चलिए देखते हैं, यहाँ से हम I P करते हैं कॉपी और चलते हैं यहाँ पे, आईपी कॉपी करते हैं और स्लैश टू थ्री फाइव एट। अब जैसे आप यहाँ पे जाएंगे, अगर आपको यहाँ ब्लैंक दिख रहा है मतलब काम डन, क्योंकि यहाँ पे होम पेज पे कुछ है ही नहीं एक्चुअली में, सब कुछ है आपके पास स्लैश डॉक्स पे। तो ये डॉक्स पे हमारे देखिए अब हमारे पर्टिकुलर आईपी पे अब सारा का सारा काम हो रहा है। अब इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, अब आपको क्या करना है, जो डॉक्यूमेंटेशन अभी हमने देखा था आई थिंक यहाँ पे, अब आप इस डॉक्यू हम वहीं पढ़ सकते हैं ना डॉक्यूमेंटेशन, कहीं और क्यों जाएं। तो हम देखते हैं कि अब मुझे गेट लैंग्वेजेस करना है, लैंग्वेज नहीं लैंग्वेजेस, कि मुझे सारी लैंग्वेजेस बताओ। तो ये रहा हमारा गेट, तो आप एक राउट हिट कर सकते हो स्लैश लैंग्वेजेस, जो कि आपको एक्टिव लैंग्वेजेस दे देगी। ठीक है जी, तो यहाँ पे तो उन्होंने ये यूआरएल दे रखा है, बट हमारा ये वाला यूआरएल नहीं है, हमें एक्चुअली में इस तरह का कुछ रिस्पॉन्स मिलेगा एक्सपेक्टेड, बट हम इसको चला के देखना चाहते हैं। तो हमें कैसे चलाना पड़ेगा, वही सिंपल अपना बेसिक आईपी लीजिए, कॉपी करते हैं और पोस्टमैन फायर करते हैं। तो ऑल राइट, तो हम आते हैं यहाँ पे और पोस्टमैन फायर करते हैं। तो हमने अपना यूआरएल लिया और कहा कि स्लैश लैंग्वेजेस पे गेट रिक्वेस्ट फायर कर दो इस आईपी के ऊपर। तो सेंड करके देखते हैं। सेंड किया और देखिए हमारा अपना खुद का leetcode पूरा सर्वर चल रहा है। 45, 46 सारी लैंग्वेजेस के नाम है। एक इंटरेस्टिंग अगर मैं सर्च कर पाऊँ तो आई थिंक सिक्सटी थ्री पे होगा। यस, 63 पे हमारी javascript है। हाँ, javascript का मैं पता रखता हूँ कौन से आईडी पे रन कर रहा है, <laughs> वो रखना ही पड़ता है। बट 62 भी है, जावा ओपन ए ये भी है, हैस्कल में भी है। हाँ जी, प्रॉब्लम सब में सॉल्व होती है। ऑब्जेक्टिव सी, ओ कैमल में भी होती है, पास्कल पी एच पी में भी होती है। अगर P H P with D S A का कोर्स लिया लोग पागल ही हो जाएंगे। <laughs> खैर ठीक है। अब हमें क्या करना है कि हमें मेन मुद्दे की बात तो ये थी कि अब कैसे हम एग्जीक्यूट कर पाएँ, उसको कैसे समझ पाएँ। उसका सबसे ईजी तरीका बताता हूँ आपको। क्या करना है अब, कि आपको जाना है डॉक्यूमेंटेशन पे। देखिए डॉक्यूमेंटेशन में बहुत कुछ होता है, आप पढ़ते नहीं वो बात अलग है। इसको जब आप गौर से पढ़ोगे, अब आप कहोगे सर फॉन्ट 11 कौन ही पढ़ता है, हम पढ़ते हैं जी। तो यहाँ पे आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग कीवर्ड दिखेगा जिसका नाम है डमी क्लाइंट। हाँ जी, इस डमी क्लाइंट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके ही सर्वर पे एक डमी क्लाइंट रन हो रहा है जिसके थ्रू आप सब कुछ देख सकते हो। इसको थोड़ा सा हम शिफ्ट कर लें ताकि आपको दिखे। अब यहाँ पे जाते हैं कि ये पूरा आपको बताता है कि कैसे आपको करना है फेच सबमिशन स्टेटस एवरी 1500 मिली सेकेंड वगैरह वो सब। अभी के लिए बात यह है कि ठीक है, आपको सारी चीज़ें यहाँ दे रखी है और आपके पास आधे स्टेटस के अंदर नल दे रखे हैं कि कितने नंबर ऑफ रन्स इसको एक ही बार एग्जीक्यूट करना है या दो बार भी आप अटेम्प्ट करना चाहते हो, सीपीयू लिमिट कितना है, ये सब आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये यहाँ पे सेट इसलिए कर पा रहे हो क्योंकि जब आप रिक्वेस्ट सेंड करोगे तब वहाँ पे आप इसको कर सकते हो। अब इन्होंने एक बेसिक आपको दे रखा है कि source Code है, ये हमारा एक बेसिक सा Code है, बड़ा ही बेसिक, इसको भी हम चेंज करेंगे। इसको आप मैक्सिमम प्रोसेस वगैरह सब इनेबल करके हमने इसको जो स्टैंडर्ड इनपुट दिया है वो दिया है जज ज़ीरो और आउटपुट हमारा कुछ एक्सपेक्टेड नहीं है और यहाँ पे हमारे लॉग्स आएंगे। अब देखिए Code क्या कर रहा है, कैरेक्टर स्कैन एफ, पर्सन नेम वगैरह सब कुछ ये कर रहा है, तो हमने इसको एक स्टैंडर्ड इनपुट दिया है। ठीक है जी, एक बार रन करा के देखते हैं क्या आता है। जैसे इसको रन कराया हमने और हमारे पास एग्जीक्यूशन में कुछ इस तरह से आया कि डिस्क्रिप्शन एक्सेप्टेड। ओके जी, ठीक है बात। और इसने स्टैंडर्ड आउटपुट जो प्रिंट करा है वो करा है हेलो जज ज़ीरो। ठीक है, ये तो बड़ा ही बेसिक सा Code हो गया। अब इसको थोड़ा सा चेंज किया जाए। अब हमने कहा कि एक काम करते हैं, लैंग्वेज आईडी तो हम चेंज करते हैं 50 नहीं, हम करेंगे 63 क्योंकि javascript वहीं पे रन होती है। आ, और उसके अलावा इस Code को भी हम चेंज कर देते हैं थोड़ा सा। तो चलिए जी, बेसिक अपना सिंपल फंक्शन लिखते हैं जो हमने पहले लिखा था, ऐड टू। ये फंक्शन लेता है दो वेरिएबल्स ए कॉमा बी, और ये लीजिए, और इसके बाद हम इसके अंदर लिख देते हैं रिटर्न ए प्लस बी। बड़ा ही बेसिक सा, बहुत ही कॉम्प्लेक्स Code लिखा है हमने। ओके, ये तो हमने लिख दिया, लेकिन अब थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखेंगे तो आपके एक्चुअली में एक्सपेक्टेड आउटपुट पे नल लिख रखा है। इसको नल को अनचेक करेंगे कि नल नहीं, मैं कुछ इनपुट दूंगा। तो चलिए जी, इनपुट देते हैं कि हमने दिया आपको टू कॉमा फोर दिया। एक्सपेक्टेड आउटपुट जो है मेरा वो सिक्स होना चाहिए। तो ये हमने टेस्ट केस बना दिया। टेस्ट केस में यही होता है, इनपुट देंगे ये आउटपुट आना चाहिए, ऐसे ही बनता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको रन करेंगे। अब किया हमने इसको रन और थोड़ा सा टाइम लेता है और देखिए अब ये बोल रहा है रॉन्ग आंसर, रॉन्ग आंसर। ठीक है जी, स्टैंडर्ड आउटपुट आया नल और आपके पास आया रॉन्ग आंसर। क्यों आया wrong answer? Function add two A comma B आना तो नहीं चाहिए था। हाँ, ये नल क्यों आया, एक सेकंड देखते हैं इसको। हाँ जी, आ गए हैं वापस। थोड़ी सी ज़्यादा इंजीनियरिंग लगी, लेकिन ठीक है, हमें भी दो चीज़ें नई सीखने को मिली। आ, तो ठीक है, हम भी देखते हैं और आपको भी बताते हैं क्या प्रॉब्लम आई, क्या इशू आया।
अब सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे कट कर लेता हूँ और फिर आपको बताते हैं कैसे इस इंजीनियरिंग प्रॉब्लम को सॉल्व किया। देखिए, कोड लिखना ये सब तो आता ही रहता है, लेकिन इन सिचुएशंस को कैसे हैंडल करा ये मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ ताकि आप लोगों को भी पता लगे कि हाँ स्ट्रगल सभी जगह है, लेकिन उसको सॉल्व कैसे किया जाता है। तो अब चलते हैं यहाँ पे। तो प्रॉब्लम क्या थी और कैसे उसको हंट किया गया कि ठीक है, लैंग्वेज आईडी 63 ठीक थी और यहाँ पे इसको भी क्लियर कर देते हैं। स्टैंडर्ड इनपुट भी हमारे ठीक थे, 2 और 4 हम देना चाह रहे हैं और एक्सपेक्टेड रिजल्ट हमारा 6 आ रहा है। अब इसको थोड़ा सा डिबग करने के लिए सबसे पहले तो मैंने वापस से वही फंक्शन लिखे कि ठीक है, इस फंक्शन में तो कोई दिक्कत है नहीं, ये तो बड़ा ही बेसिक सा फंक्शन है कि जिसके अंदर आप ए और बी इनपुट एज ए ले रहे हो और आपने कहा कि ठीक है जी इसको कैलकुलेट कर दो, तो टैब भी नहीं चलता है यहाँ पे, तो हमने कहा कि रिटर्न और ए प्लस बी। बड़ा ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट था। हमने इसको रन करने की कोशिश करी, इसको जैसे ही हमने रन करा तो हमें पता लगना चाहिए कि एक्सेप्टेड हमारा यस आना चाहिए, बट ये रॉन्ग आंसर क्यों आ रहा है। अब इसको थोड़ा सा और आप एनालाइज करोगे तो आपका स्टैंडर्ड आउटपुट जो है वो नल आ रहा है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, स्टैंडर्ड आउटपुट नल तो नहीं आना चाहिए क्योंकि हमें तो आदत वही Leetcode की कि फंक्शन लिखा एग्जीक्यूट करा सारा हो गया काम। फिर मैंने देखा अगर स्टैंडर्ड आउटपुट नल आ रहा है मतलब कि यहाँ पे इस तरह से तो काम नहीं हो रहा है। फिर मैंने इसको वापस से एक बार रिलोड करके देखा कि आ, देखते हैं, रिलोड जैसे ही करा तो लैंग्वेज आईडी 50 हो गई और यहाँ पे भी ये इस तरह से वैल्यूज़ आ रही हैं। अब इस तरह से वैल्यू आ रही है, यहाँ पे स्कैन एफ कर रहा है और ये प्रिंट एफ कर रहा है। अब ये हमेशा स्टैंडर्ड इनपुट स्टैंडर्ड आउटपुट होते हैं सी के अंदर, तो बड़ा ही बेसिक सा रोल है यहाँ पे। मैंने इसको रन करके देखा तो इसको रन जैसे ही किया तो यहाँ पे मेरे पास आया हेलो जज ज़ीरो। तो थोड़ा सा दिमाग लगाने के बाद पता लगा कि हाँ, स्टैंडर्ड आउटपुट सी के अंदर भी जब प्रिंट एफ है तो हमारे javascript के अंदर एक्सेप्शन कैसे होगा, वहाँ पे भी कंसोल ही होगा। तो बात तो एकदम ठीक है। तो हमने कहा ठीक है ये थ्योरी टेस्ट करके देखते हैं। हमने कहा 63 लो लैंग्वेज आईडी और हमारा कंसोल लॉग करके दिखाओ, जो कि हमारा फेवरेट भी है, सभी का फेवरेट है javascript में। तो, तो कंसोल हमने किया तो जो प्रॉब्लम सी के अंदर है वही प्रॉब्लम यहाँ भी होनी चाहिए। तो हमने कहा कि साहब एक काम करो, हितेश को आप प्रिंट करवाओ और इसको कहा कि क्लियर करो लॉग्स और रन करो। और जैसे इन्होंने रन करा तो अब हमारे पास हितेश आ गया। तो हमें पता लग गया कि ठीक है प्रॉब्लम इस तरह की है। लेकिन अब जब प्रॉब्लम इस तरह की तो इसको सॉल्व कैसे किया जाए। इसको सॉल्व करना थोड़ा सा डिफिकल्ट था, ज़्यादा भी नहीं था बट हाँ थोड़ा सा था, क्योंकि अब जब आपको पता है कंसोल के अंदर ही आपको सब कुछ प्रिंट कराना है तो पहली आपके पास प्रॉब्लम ये आती है कि चलिए कंसोल के अंदर आपने सब कुछ प्रिंट करवा लेंगे, लेकिन आप फंक्शन तो इसी तरह से लिखेंगे कि ये लीजिए हमारा फंक्शन, ये लीजिए, और आपने कहा कि ऐड टू, और यहाँ पे इनपुट तो आप ऐसे ही लोगे ए कॉमा बी, और कोई रास्ता भी नहीं है। ये लीजिए हमने कहा यहाँ पे आ गए और हमने कहा कि ये लीजिए रिटर्न और ए प्लस बी, ये भी ठीक है। अब इसको रन कैसे करवाओगे, ये भी एक अपने आप में चैलेंज है, क्योंकि कंसोल लॉग के अंदर इस तरह से हितेश तो प्रिंट नहीं करवा सकते, और कंसोल लॉग के अंदर आप ए कॉमा बी भी नहीं दे सकते। आपने सपोज करिए ऐड टू इस तरह से अगर रन करा दिया तो उसके अंदर आपके पास इनपुट नहीं है, ऐड टू, तो उसके अंदर आपके पास इनपुट नहीं है। और अगर यहाँ पे आप हार्ड कोडेड इनपुट दे देते हो कि सपोज करिए आपने दे दिया कि ये लीजिए फोर कॉमा टू, तो एग्जीक्यूट तो हो जाएगा लेकिन हमेशा ही रिजल्ट होगा। तो हाँ जी, थोड़ी इंजीनियरिंग लगानी पड़ेगी यहाँ पे। तो हम क्या कर सकते हैं, बिहाइंड द सीन जब भी हमारा जज ज़ीरो रन हो रहा है तो हम क्या कर सकते हैं, इनपुट ले सकते हैं फाइल सिस्टम से, क्योंकि जज ज़ीरो क्या करता है, हर चीज़ को स्टैंडर्ड इनपुट के एक फाइल के अंदर रखता है। जो भी आप यहाँ पे इनपुट देते हो उसको फाइल के अंदर रखता है और फाइल से हम उसको डायरेक्टली रीड कर लें। और उसके बाद रीड करने के बाद हमने यहाँ पे ग्लोबल स्कोप के अंदर हमारे ए और बी दोनों नंबर ले लिए, अज्यूमिंग कि हमारे नंबर कॉमा सेपरेटेड है यहाँ पे, जो कि हमने दे रखे हैं यहाँ पे कि हम नंबर हमेशा ही फोर कॉमा थ्री पे देंगे। जैसे भी आपका इनपुट बने उसके बेसिस पे मैंने इसका Code लिखा कि आप ऐसे Code लिखिएगा और एक्सपेक्टेड आउटपुट जो होगा हमारा सिक्स होगा, तो एक्सपेक्टेड आउटपुट तो ये अपने आप मैच कर लेगा। तो ये थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा पीस ऑफ Code आया और उसके बाद फिर कॉन्सोल ऑफ कॉन्सोल लॉग के अंदर ए कॉमा बी में दे सकता हूँ, क्योंकि अब ए कॉमा बी इसको पता है, इसने फाइल से रीड कर लिया। तो हाँ जी, जब भी आप इस तरह का कुछ फ्रंट एंड बनाओगे इसका, तो आप इस चीज़ों का ध्यान रखोगे कि यूज़र तो यही लिखेगा, ठीक है, और हम कॉन्सोल लॉग के अंदर भी करा देंगे। और इसीलिए यूज़र को हम बॉयलर प्लेट जब देते हैं तो उसके अंदर कहते हैं कि ए और बी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप इनपुट लोगे और रिटर्न हम कुछ नहीं करते हैं, तो इस तरह से हम बॉयलर प्लेट उसको बना के देते हैं। तो तभी तो Leetcode के अंदर वो बॉयलर प्लेट आपको दिखते हैं इस तरह से। स्पेशली JavaScript के अंदर तो उनका नाम भी वही होना ज़रूरी है, वरना कॉन्सोल लॉग में हम कैसे उसको एग्जीक्यूट कराएंगे, क्योंकि रीड तो स्टैंडर्ड आउटपुट से ही हो रहा है। तो ठीक है, इतना काम हम कर सकते हैं। अब इसको क्लियर करके जैसे ही रन करवाते हैं तो ऑब्वियस सी बात है अब हमारे पास ये रन हो जाता है। रॉन्ग आंसर, रॉन्ग आंसर क्यों? क्योंकि यहाँ पे अनडिफाइंड आ रहा है। अनडिफाइंड क्यों आ रहा है हमारे पास में? अनडिफाइंड नहीं तो आना चाहिए था। ओ, अनडिफाइंड ही तो आएगा, हमारे फंक्शन ऐड टू के अंदर कुछ है ही नहीं, तो उसने अनडिफाइंड ही दिया है। तो ठीक है, हम डिफाइन कर देते हैं, इसमें क्या बात है। रिटर्न ए प्लस बी, ये लीजिए। अब होपफुली हमारा फंक्शन अब की बार चल जाना चाहिए। यही एग्जैक्टली सेम प्रॉब्लम आपके पास जावा में भी आने वाली है, यही सेम प्रॉब्लम आपके पास JavaScript में भी आने वाली है, सी में भी आने वाली है। तो हमें कैसे ना कैसे फाइल से रीड करना पड़ेगा। बट ये तो जस्ट एक एग्जाम्पल था। ये एग्जाम्पल इसलिए मैंने लिया क्योंकि देखिए अब इस एग्जाम्पल का आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताते हैं। राइट क्लिक करके जैसे आप इंस्पेक्ट करोगे तो आप जाइए सीधा का सीधा नेटवर्क टैब के अंदर। अब नेटवर्क टैब के अंदर क्या खास बात है, थोड़ा सा इसको श्रिंक कर दूं क्योंकि मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा है कि कहाँ पे मेरा रन बटन है। ठीक है, होपफुली छोटा सा एक रन बटन है यहाँ पे, दिख तो नहीं रहा मुझे, बट ठीक है। तो नेटवर्क के अंदर आप क्या करोगे, जैसे ही इसको आप रन पे क्लिक करते हो तो आपके पास देखिए यहाँ पे सबमिशन आ जाता है। ये रहा सबमिशन। अब ये किस तरह से रिस्पॉन्स आया, क्या आया, इसको आप डायरेक्टली यहीं स्टडी कर सकते हो। तो जैसे ही पोस्ट पोस्टमैन के अंदर या कहीं पे भी आपको रिक्वेस्ट भेजनी है तो देखिए इतने पैरामीटर्स आपके पास अवेलेबल हैं। ये सारा का सारा एक बड़ा ऑब्जेक्ट मुझे पास करना है। ये देखिए यहाँ पे source Code ये रहा हमारा, ये पूरा का पूरा source Code हमने एज इट इज़ पास किया है।
सारे स्लैश एन वगैरह सब लगा के। उसके अलावा और जो पैरामीटर मुझे करने हैं, स्टैंडर्ड इनपुट फोर कॉमा टू दिया है, और भी दे सकते हो। बहुत सारे और तरीके हैं, एपीआई को पढ़ोगे तो आपको और भी पता लग जाएंगे। मैक्स फाइल साइज से लेके लैंग्वेज आईडी वगैरह सब कुछ जो ज़रूरी है वो यहाँ पे मिल गया। ये हमें रिस्पॉन्स मिल गया है। तो अच्छा, सबमिशन के अंदर पेलोड में जाइएगा, हेडर्स में नहीं, पेलोड पे ही आपको दिखेगा क्या क्या चीज़ें भेजनी है। तो बस उसका एक जेसन रिस्पॉन्स बना के आप भेज सकते हो। और ये तो एक बेसिक हुआ, हर लैंग्वेज के अंदर इसी तरह से ट्रायल और टेस्टेड करके आप भेज सकते हो। सिर्फ इतना ही नहीं है, जैसे आप जज ज़ीरो के पास जाओगे, आई थिंक ये, हाँ ये भी ठीक है, बट हमारी एपीआई भी तो चल रही होगी कहीं पे। ऑल राइट, जहाँ पे भी चल रही है, तो यहाँ पे सबमिशन आप देखोगे तो यहाँ पे आपके पास क्रिएट अ सबमिशन बैच भी है। तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम पढ़ेंगे कि बैच किस तरह से भेज सकते हैं, तो वो भी आपको पता लग जाएगा। बैच सबमिशन के अंदर आप बहुत सारी वैल्यूज़ एक साथ ही भेज सकते हो। तो रिक्वेस्ट को जैसे ही शो करोगे तो रिक्वेस्ट के अंदर देखिए ये रहे आपके सबमिशन और ये रहा बैच सबमिशन एक साथ। तो दो तीन चीज़ें आप एक साथ भी एग्जीक्यूट करा सकते हो ताकि लोगों के एक साथ जाते रहे। रिस्पॉन्स फिर आपको कैसे हैंडल करना है वो टोकन बेस्ड रिस्पॉन्स आपको हैंडल करना पड़ेगा। तो ये तो हो गया हमारा get submission, create submission batch, और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन आप इसके पढ़ सकते हो, टेस्ट केसेस वगैरह के। अच्छा, एक दो और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं वो आपके बहुत काम आएगी इनकेस आप ऐसी एप्लीकेशन बना रहे हो। एक है ये send request with base sixty four encoded data. ये बहुत काम आता है क्योंकि कुछ लैंग्वेजेस के अंदर क्या होता है कि ये जो स्लैश एन और ये सब है ना, जैसे स्पेशली python, वहाँ पे बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो इसलिए क्या करो, सीधा send base sixty four encoded data. अब जैसे ही बेस सिक्सटी फोर एनकोडेड डेटा करोगे और इसको रन करोगे तो देखिए जो source Code है हमारा बेस सिक्सटी फोर एनकोडेड हो जाता है। तो देखिए source Code हमारा कुछ इस तरह से दिखाई देता है। तो पूरे के पूरे स्पेसेस वगैरह सब कुछ बेस सिक्सटी फोर एनकोडेड हो गए। और जैसे आपने सबमिशन में बेस सिक्सटी फोर एनकोडेड ट्रू भेजा तो ऑटोमेटिकली जज जीरो उसको लेता है और डिकोड कर देता है। तो क्या बढ़िया काम है हमारे पास में। देखिए इसी तरह से आप एक्सेप्ट रिस्पॉन्स भी बेस सिक्सटी फोर ले सकते हो कि ठीक है रिस्पॉन्स भी हमें इसी तरह से दो, हम डिकोड करेंगे पूरा। बड़ा ईजी सा एक मेथड होता है, बस बेस सिक्सटी फोर डिकोड हो जाता है। ये तो कुछ छोटी मोटी बातें हैं, बट हाँ कुल मिला के बात यह है कि हमारे पास बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन सेटअप है, बहुत सारे सिस्टम इन्फॉर्मेशंस हैं, क्या क्या है आपके पास, बहुत सारा डॉक्यूमेंटेशन है। बट हाँ पढ़ना वर्थ इट है क्योंकि आपके पास यहाँ पे वर्कर्स से लेके बहुत सारे काम है, कितना क्यू साइज़ है, क्या है, बहुत कुछ कर सकते हैं, आराम से देख भी सकते हैं और बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट है। अगर आप भी कभी इस तरह से अपना खुद का Leetcode बनाएं या कभी कंपनी में काम कर रहे हैं या किसी एडटेक में काम कर रहे हैं कि नहीं हमें खुद का एग्जीक्यूशनल इंजन बनाना है, तो ठीक है, एक ठीक ठाक सी डिसेंट सी मशीन लेके थोड़ा सा स्टडी करके कंप्लीटली ये पॉसिबल है। सिर्फ इतना ही नहीं, आपके एडिटर्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे, जज जीरो के भी फ्रंट एंड वगैरह वो सब मिल जाते हैं। फ्रंट एंड तो इतना आसानी से नहीं मिलता है, बट हाँ मोनाको एडिटर से बनाना भी कोई ज़्यादा डिफिकल्ट काम नहीं है। अब बस लैंग्वेज ड्रॉप डाउन में सेलेक्ट करो और सारा काम कर दो। जज जीरो कुछ एग्जाम्पल्स भी प्रोवाइड करता है आपको इस तरह के, तो उनसे भी काम हो जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, काफ़ी यूज़फुल रहा होगा नॉलेज के अंदर कि चीज़ें किस तरह से काम करती है, कैसे Open-Source के प्रोजेक्ट को डिप्लॉय करते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, इन केस जो लोग भूल गए हैं कि हाँ ये काम मैं करने ही वाला हूँ, कि यहाँ पे आने के बाद अब जो मेरी मशीन चल रही है इस मशीन को डिलीट भी करना पड़ेगा।
रिफ्रेश कर लें एक बार इसको। हाँ, हम लॉगिन हैं अभी, और इसको डिलीट करना मत भूलिएगा। और देख सकते हैं कुछ ज़्यादा रैम की भी स्पाइक नहीं है, ऑलमोस्ट हमने ज़्यादा सबमिशन करे नहीं, बट ठीक है, 41% एक छोटी सी रैम लेके भी हम ज़्यादा स्पाइक तो नहीं कर रहे हैं। और डिस्क स्पेस भी कुछ ज़्यादा, डिस्क स्पेस तो कुछ ज़्यादा नहीं बढ़ता है इसका, उसको तो आप रीलोड कर सकते हो। वैसे भी डॉकर कंपोज है तो डेटा आप टाइमली डिलीट कर सकते हो, बाकी चीज़ें आप, क्योंकि एग्जीक्यूट ही तो है, बाकी चीज़ें आप अपने डेटाबेस में रख सकते हो। ये पूरा का पूरा सिर्फ एग्जीक्यूशन इंजन है, तो आई थिंक इसको अब डिलीट कर दिया जाए। तो सेटिंग्स के अंदर जाके लास्ट में एक डिलीट बटन हमें मिल जाएगा, और डिलीट जज साहब, हाँ जी जज साहब को डिलीट कर दीजिए। काफ़ी स्टडी हो गई, काफ़ी पढ़ाई हो गई, और आई थिंक अब लोगों को थोड़ा लगेगा कि हाँ Deployment इतना भी ज़्यादा कुछ नहीं है, कर सकते हैं, चीज़ें हम भी बना सकते हैं, चीज़ें आप भी बना सकते हो, और सब इंजीनियर्स बनाते ही हैं। तो यही था बस जज ज़ीरो का पूरा आपका एक बेसिक एनवायरनमेंट की किस तरह से काम करते हैं। उम्मीद है कि अब आप भी अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाएंगे और इस तरह का एक प्रोजेक्ट एटलीस्ट अटेम्प्ट करेंगे जहाँ पे हो सकता है आपका खुद का लोकल होस्ट पे हो जज ज़ीरो, या फिर इस तरह से डिप्लॉयड वर्जन हो, और उसके साथ साथ कुछ बेसिक सा फ्रंट एंड मोनाको एडिटर के साथ एटलीस्ट एक लैंग्वेज में तो हम एग्जीक्यूट कर पाएँ। बड़ा ही अच्छा प्रोजेक्ट रहेगा आप ऐसा प्रोजेक्ट अगर खुद बनाते हैं तो। अगर ऐसा प्रोजेक्ट बनाते हैं तो प्लीज़ मुझे ट्विटर पे ज़रूर टैग करिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा ये देख के कि हाँ जी हमारे इंजीनियर्स भी बहुत कुछ अच्छा बना रहे हैं। और आप घबराते नहीं हैं, ओपन सोर्स सिर्फ देखते नहीं हैं, डिप्लॉय भी करते हैं, यूज़ भी करते हैं। और भी ऐसा कोई प्रोजेक्ट आपको देखना हो जिसका Deployment वगैरह आप इंटरेस्टेड हो तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं कमेंट्स से ही आजकल सारे वीडियोस पिक कर रहा हूँ कि आपको क्या चाहिए और उसी बेसिस पे बनाता हूँ। ठीक है, चलिए जी, चाय पीते रहिएगा, Code का इंतज़ाम हम कर देंगे। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।